गुड मॉर्निंग बच्चों, आज जो है ग्रामर में वचन के विषय में बताने जा रहा हूँ, तो ध्यान दीजिए। देखिए चित्र के माध्यम से स्पष्ट है, हाँ, ऊपर लिखा है वचन, उसके बाद नीचे दिया है एक वचन और बहुवचन। तो एक वचन मतलब देखो एक चित्र है और इधर दाहिने साइड में दो चित्र है, वही एक चित्र ही जो है एक वचन दर्शाता है और दूसरा जो है बहुवचन दर्शा रहा है। यानी कि इसका परिभाषा क्या क्या है, कैसा है, वैसा आपको समझाऊंगा। पहले आप ध्यान सुनो। देखो वचन माने जो नीचे दिया गया है, चित्र को ध्यान से देखिए और पढ़िए, फिर समझिए। है, पहले खाने में जो है एक घोड़ा का चित्र दिया है और दूसरे में दो से ज़्यादा है, माने तीन है। तो वही पढ़ते ही समय आपको वाक्य अगर पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा कि एक वचन और दो वचन या बहुवचन क्या होता है। तो सुनिए, मतलब पहला वाक्य है घोड़ा दौड़ रहा है, दूसरा वाक्य है घोड़े दौड़ रहे हैं, और तीसरे में आइए, यहाँ जो है एक खाने में एक बालक है जो गेंद के साथ खेल रहा है, दूसरे खाने में जो है दो बच्चे हैं जो गेंद के एक साथ खेल रहे हैं। तो पहले में जो है बालक गेंद खेल रहा है, दूसरे में है बालक गेंद खेल रहे हैं, माने एक बालक है तो खेल रहा है लिखा है, और दूसरे में दो बालक हैं माने खेल रहे हैं। इस तरह से आगे समझिए। माने अब आ जाइए वचन की परिभाषा। तो वचन की परिभाषा होता है जैसे शब्द के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि वह एक के लिए प्रयुक्त हुआ, प्रयुक्त हुआ मतलब प्रयोग किया गया है, या एक से अधिक के लिए, उसे वचन कहते हैं। यानी एक बार फिर से वचन की परिभाषा सुनिए। वचन की परिभाषा माने शब्द के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि वह एक के लिए प्रयुक्त हुआ है या एक से अधिक के लिए, उसे वचन कहते हैं। जैसे लड़का, लड़के, घोड़ा, घोड़े, रात, रातें, आँख, आँखें, दवात और दवाते। माने इस तरह से एग्जाम्पल के साथ साथ आपको बता रहा हूँ, तो आप वचन की परिभाषा के माध्यम से यह उनका जो है उदाहरण भी जानो। उदाहरण जैसे यानी उदाहरण एग्जाम्पल जिसको बोलते हैं, तो हो गया लड़का का लड़के, घोड़ा का घोड़े, रात का रातें, आँख का आँखें, दवात का दवाते। इस तरह से आपका जो है आगे देखो, माने वचन में कितने भेद होते हैं। भेद यानी कि प्रकार। प्रकार जो है वचन के दो होते हैं। पहला होता है एक वचन, बहुवचन। है, इसमें जैसा देखो चित्र द्वारा मैं दर्शाया हूँ लाइनिंग के द्वारा, और नीचे लिखा हूँ संक्षेप में एक वचन और बहुवचन। यह हिंदी में आपको जो है सिर्फ दो वचन होता है, लेकिन संस्कृत अगर कभी पढ़ने को मिलेगा समझने को तो उसमें तीन वचन होते हैं। उसको बोलते हैं एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। लेकिन हिंदी के ग्रामर में सिर्फ दो वचन ही प्रयोग किया जाता है, जो कि उसको बोलते हैं एक वचन और बहुवचन। एक वचन के अंतर्गत सिर्फ एक आता है और बहुवचन के अंतर्गत एक से ज़्यादा होते हैं, कम से कम दो, दो के बाद चाहे जितनी संख्या होती है। इस तरह से हिंदी के वचन में दो प्रकार होते हैं। तो अब दोनों के जो है अलग-अलग परिभाषा है, उसके विषय में ध्यान से सुनिए और समझिए। जैसे पहला एक वचन की परिभाषा सुनिए। शब्द के जिस रूप से एक संख्या का बोध हो, हो उसे एक वचन कहते हैं। माने एक वचन किसे कहते हैं? माने शब्द के जिस रूप से एक संख्या का बोध हो, बोध माने मैं आपको हरदम बताता हूँ ज्ञान या आभास या परिचय। मैं शब्द के जिस रूप से एक संख्या का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। आया बच्चों समझ में? हाँ, तो आप आगे देखिए उदाहरण, पुस्तक, पेंसिल, घोड़ा आदि, ये तीनों शब्द जो दिए हैं उदाहरण के स्वरूप हैं, उससे यह जो है तीनों के तीनों जो है एक वचन के अंतर्गत आते हैं। ऐसे एग्जाम्पल लोगे तो अनेकों उदाहरण हैं, जैसे मकान का मकाने, शहर का शहरे, हैं, इसी तरह से जानवर का जानवरे, हैं, अंतर्गत आता है। तो अब आइए बहुवचन की परिभाषा सुनिए। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक संख्या का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। माने पहले मैं क्या बताया कि शब्द के जिस रूप से सिर्फ एक संख्या का बोध हो या ज्ञान हो उसे एक वचन कहते हैं, और बहुवचन इसका ठीक विपरीत होता है। जैसे शब्द के जिस रूप से एक से अधिक संख्या का बोध हो उसे बहुवचन कहते हैं। आया बात समझ में? आगे इसका उदाहरण भी जानिए। जैसे एक वचन में सिर्फ पुस्तक था, लेकिन यहाँ बहुवचन में पुस्तकें हैं। एक वचन में पेंसिल रहेगा सिर्फ सिंगल, और यहाँ जो है पेंसिलें हैं, पेंसिलें माने दो से ज़्यादा। और एक वचन के अंतर्गत घोड़ा आता है, बहुवचन के अंतर्गत घोड़े। माने जो उदाहरण एक वचन में दिया हूँ, ठीक दूसरे उदाहरण में बहुवचन में उसी का जो है बहुवचन दिया गया है, जिससे आपको कोई किसी भी तरह का तकलीफ न हो समझने में। तो आगे चलिए, बस आपको ध्यान यह देना है कि वचन की पहचान संज्ञा या सर्वनाम शब्द से ही हो जाती है। माने संज्ञा से या सर्वनाम से मालूम हो जाता है कि यह एक वचन है या बहुवचन है। जैसे बालक हंस रहा है, तो यह वाक्य पढ़ रहे हो, इसमें जितने शब्द हैं इससे स्पष्ट हो गया बालक हंस रहा है माने सिर्फ एक बालक हंस रहा है। और बहुवचन में आओगे तो वही शब्द जो है कैसा हो जाएगा, बालक हंस रहे हैं, हाय के जगह हाय हो जाएगा, यही हो गया आपका बहुवचन। और एक वचन में होता है तू कहाँ जा रहा है, और बहुवचन में तुम कहाँ जा रहे हो। स्मरण रहे माने ध्यान रहे, आदर के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। माने जो आदर सूचक शब्द होता है, पढ़ने में तो एक वचन दिखेगा, लेकिन इसको बहुवचन के अंतर्गत प्रयोग करते हैं। जैसे अध्यापक जी पढ़ा रहे हैं। आप आप कब आएंगे, यानी अब आप कब आएंगे। पिताजी दिल्ली से परसों जालंधर आ रहे हैं। माने यह जहाँ आप लग गया, यह जो है शब्द हो जाता है एक वचन से बहुवचन। तो आपको जो है सिर्फ यह ध्यान देना है कि वाक्य कैसे दिए गए, किस प्रकार के हैं, तो आप पढ़ने से ही आपको एक वचन और बहुवचन क्लियर हो जाएगा। तो कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जिनका प्रयोग बहुवचन में ही होता है, जैसे लोग, दर्शन, प्राण, आंसू, बाल आदि। जैसे माने नित्य माने डेली, नित्य माने प्रत्येक दिन या हरदम हमेशा। लोग क्या करते हैं कि आप लोग यहाँ कब से कब की प्रतीक्षा कर रहे हो, प्रतीक्षा माने इंतजार। तो अब आप लोग यहाँ कब से प्रतीक्षा कर रहे हो, आप आप लोग में माने कई लोग हो गए। ऐसे किसी भी व्यक्ति को अगर बड़ा है तो आप संबोधन करते हो, हैं माने उनको आदर देकर आप बोला जाता है। लेकिन कई लोग हैं तो भी आप कोई बार कोई पूछेगा प्रश्न तो आके बोलता है कि आप लोग यहाँ कब से बस की प्रतीक्षा कर रहे हो, माने आप लोग मतलब कई लोग होते हैं। तो आपके दर्शन करके मन प्रसन्न हो गया।
उसके प्राण निकल गए, बिना मतलब के आँसू कभी नहीं निकलते। ये सब वाक्य पढ़ने से लग रहा है कि एक वचन है, लेकिन जैसे मैं पहले बताया, लोग, दर्शन, प्राण, आँसू और बाल या इसी तरह से और अनेकों शब्द होते हैं जो देखने में, बोलने में लगता है कि एक वचन है, लेकिन यह एक वचन के अंतर्गत नहीं आते हैं, बहुवचन के अंतर्गत ही यूज माने प्रयोग किए जाते हैं। तो आपको जो है कई बार बड़प्पन दिखाने के लिए भी बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। बड़प्पन मतलब शाबाशी या जो है उसको बढ़ा चढ़ा करके कहने के लिए, सम्मान देने के लिए। जैसे पिता ने पुत्र को कहा, बेटा हम जा रहे हैं, काम जल्दी निपटा लेना। माने यहाँ पिता भी और पुत्र एक ही है, लेकिन वाक्य में जो है यह बहुवचन के अंतर्गत आएगा। जैसे पिता ने पुत्र को कहा, बेटा हम घर जा रहे हैं, काम जल्दी निपटा लेना। तो आपको जो है जातिवाचक शब्दों का बहुवचन के स्थान पर एक वचन में प्रयोग होता है। जातिवाचक मतलब जैसा संज्ञा में पाँच प्रकार होता है तो वह जातिवाचक एक शब्द है, माने संज्ञा के प्रकार के अंतर्गत है। इसके अंतर्गत जो है बहुवचन स्थान मतलब जहाँ जातिवाचक शब्द का प्रयोग होता है वहाँ बहुवचन का ही प्रयोग कहा जाता है। जैसे कुल्लू का सेब बहुत ही मीठा होता है, है और नागपुर में संतरा बहुत होता है। कहने मतलब अब यहाँ जो है नाग ये संतरा एक वचन है, लेकिन बहुत लग गया शब्द तो बहुत माने अनेकों हो गया, बहुवचन हो गया। माने नागपुर एक स्थान है, प्लेस है, संज्ञा है, वहाँ जो है संतरा की खेती यानी पैदावार होती है। जैसे नासिक में भी आपका जो है केला का, अंगूर का जो है फसल या पैदावार अच्छी होती है, माने ज़्यादा होती है। तो इस तरह से आपको समझना है, शब्द तो एक वचन में रहेगा लेकिन बहुवचन के अंतर्गत आपको पढ़ने के माध्यम से समझना है। तो वर्ग, वृंद, जाति, दल और गण ये शब्द अनेक को जो है प्रकट करने वाले हैं, किंतु इनका वाक्य में प्रयोग एक वचन में होता है। जैसे अध्यापक वृंद की सभा हो रही है, यह जो है एक वचन के अंतर्गत होता है। तो आगे समझिए, अध्यापक वृंद की सभा हो रही है या अध्यापक वृंद सभा में बैठा है। हिंदू जात पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं।
या करती है। सैनिक दल मोर्चे की ओर बढ़ रहा है। आज का छात्रगण कल का नेता है। मेरा मित्र वर्ग मुझे अच्छी तरह से जानता है। तो कहने का मतलब अब वाक्य पढ़ रहे हो तो ये मालूम हो रहा है, इसलिए जो है यह एक वचन और बहुवचन के अंतर्गत कौन कौन से वाक्य आते हैं यह आपको समझ में आया। हाँ, तो आगे चलिए। अब जो है कुछ शब्द ऐसे होते हैं बेटा जिसको उसमें कुछ जोड़ते हैं तो आपका एक वचन से बहुवचन होता है। जैसे उदाहरण में सुनिए, अ को आय लगाकर, हाँ, जहाँ जो है जैसे पुस्तक शब्द है तो पुस्तक में अ आ रहा है, अब उसमें आय जोड़ो तो हो जाएगा पुस्तकें, माने एक वचन पुस्तक, बहुवचन हो जाएगा पुस्तकें। उसी तरह से आय जोड़ोगे किसी और शब्द, जैसे ले लो किताब, तो किताब में आय जोड़े तो किताब तो एक वचन है, लेकिन आय जोड़ोगे तो हो जाएगा किताबें, तो किताब एक वचन और किताबें बहुवचन। इति इसी तरह से है भैंस है, भैंस एक वचन है, आय जोड़ोगे तो हो जाएगा भैंसे। इसी इसी प्रकार बह, बहिन है, जिसको बहन बोलते हैं, तो बहिन शब्द एक वचन है और आय जोड़ दोगे तो हो जाएगा बहिने। हैं। और कुछ शब्द होता है आ, आ में अगर ए जोड़ोगे तो हो जाएगा बहुवचन। जैसे घोड़ा शब्द है, बेटा शब्द है, काला है, कौवा है, चीता है, तो अब आ में घोड़ा मतलब लास्ट मात्रा क्या है आ, तो आ में अगर ए जोड़ोगे हो जाएगा घोड़े। उसी तरह से बेटा का बेटे, काला का काले, माने इस तरह से आ में ए जोड़ोगे तो हो जाएगा बहुवचन। और आ में जो है स्त्रीलिंग भी आता है, जैसे कथा तो कथाएँ हैं, लता लताएँ, कन्या कन्याएँ। इसी तरह से ई जोड़ोगे तो रोटी का हो जाएगा रोटियाँ, हाँ, और इया जोड़ोगे तो हो जाएगा डिबिया, डिबिया में इया जोड़ोगे तो हो जाएगा डिबिया। जैसे चूहिया शब्द है, चूहिया में इया जोड़ोगे तो हो जाएगा चूहिया, हाँ, माने चूहिया एक शब्द है और चूहिया हो जाएगा बहुवचन। इस तरह से आपको जो है वचन का जानकारी लेना है, एक वचन और दो वचन। आप ध्यान से सुनोगे, पढ़ोगे तो बुक के माध्यम से आपको एक वचन और दो वचन की पहचान करने में कोई परेशानी नहीं होएगा। बहुत सरल तरीका है और यह हर एग्जाम में एक दो मार्क का आता है, इसलिए बेटा इसको पढ़ना अनिवार्य है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।